Twenty two of G K और and chapter two twenty two is I Q challenge. इसमें आपको अपने माइंड का थोड़ा यूज़ करना है। You have to use your mind and find out which of the odd figure among all of given options. First है, फर्स्ट आपको कुछ फिगर्स यहाँ बने हुए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑड है। अगर आप ध्यान से देखो तो फर्स्ट जो फिगर है उसमें जो एरो है उन दोनों की एरो की जो बो की उसकी जो उसका फ्रंट है वो एक ही डायरेक्शन में, बी में भी वही कंडीशन है, सी में भी वही कंडीशन है, बट आप डी में देखो तो दोनों की एरो डिफरेंट डायरेक्शन में है, एक की अपोजिट है, एक की दूसरे अपोजिट है। It means जो डी ऑप्शन है वो मेरा ऑड होगा बाकी दिन से। एंड now in second figure आपको बताना है कौन सा ऑड है। आप अगर देखो तो जो फर्स्ट वाला फिगर है वो केवल तीन पार्ट में डिवाइड है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। उसके बाद बाकी जो बी सी और डी फिगर है वो चार चार पार्ट में डिवाइड है, वन टू थ्री फोर, वो भी वन टू थ्री फोर में है और दूसरा वाला भी वन टू थ्री फोर में है। तो जो ए वाला फिगर होगा वो आपका ऑड होगा, है ना, जो उसका ए फिगर होगा वो आपका ऑड होगा। Now student third question is determine the figure which complete the problem figure. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा फिगर ऐसा है जो दिए गए ऑप्शंस के फिगर को कंप्लीट करेगा। आ, आपको कुछ फिगर्स यहाँ बने हुए हैं, देखो अगर उसका आप डी ऑप्शन लेके वहाँ पे उठा के एडजस्ट करोगे तो आपको सेम वैसे ही ऊपर वाला फिगर तरह बन जाएगा। It means आपका डी ऑप्शन राइट होगा। फोर में आपको भी वैसे फिगर फिगर ऐड करना है तो आप इसमें अगर ए वाला पार्ट उठा के जस्ट वहाँ पे रखते हो तो आपको पूरा एक सर्किल और उसके अंदर फ्लावर मिल जाएंगे। Now student five questions, do it yourself, आप इसको खुद से करने की कोशिश करो और I think आप इसको कर पाओगे। इन चैप्टर ट्वेंटी थ्री ये भी आपका IQ चैलेंज में है, बट इसमें डिफरेंस ये है कि आपको कुछ फिगर ऐसे दिए हुए हैं कि आपको उनके बेस में बताना है कि नेक्स्ट फिगर कैसा कौन सा आने वाला है। उसमें कोई एक फॉलोइंग प्रॉपर्टी का उसका यूज़ करके उसे अगले फिगर्स को लाया गया है। A series of figure is given with one term missing. आपको कुछ फिगर की सीरीज दी है जिसमें कि एक टर्म मिस हो गया है। Choose the correct alternative from the given ones that will complete the series. आपको उस अल्टरनेटिव को निकालना है, बताना है कि कौन सा सीरीज़ को कंप्लीट करेगा। आपको चार ऑप्शन दिए, ऑप्शन में से अपने आंसर्स को चॉइस करना है। पहला प्रॉब्लम फिगर दिया हुआ है आपको, एक स्क्वायर बना है, स्क्वायर को फोर पार्ट में डिवाइड किया गया है। It means अगर सेकंड में भी आपको ऐसे किया है, वहाँ बीच में एक डॉट लगा हुआ है। थर्ड में भी कुछ सर्किल को फोर पार्ट में डिवाइड किया गया है। और अगर इस तरीके से आप देखो तो डॉट आपका एक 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 पॉइंट आगे खिसक रहा है, फिर एक पीछे आ रहा है, मतलब अगली बार फिगर में फिर एक आगे जाएगा। It means जो आपका डी ऑप्शन होगा वो आपका राइट होगा। सेकंड भी प्रॉब्लम फिगर ऐसी ही है, दो सर्किल एक दूसरे में आपस में एसोसिएट हुए हैं, आ, उसके बाद फिर उन्हें ही हम घुमा दिए हैं। तो यहाँ पे तीन सर्किल थर्ड वाले फिगर में, तो इनको भी हम घुमा देंगे, तो ये आपका डी ऑप्शन इस बार भी राइट होगा।
Now student question number third, fourth, fifth, sixth, ये केवल IQ के बेस में है, तो इनको आप खुद भी प्रयास करोगे तो शायद I think इसके सोल्यूशंस को आप फाइंड कर सकते हो। आपको सारे क्वेश्चन में सेम ऐसे ही करने हैं, आपको स्टार्ट में फिगर्स दिए हुए हैं, अब नेक्स्ट के फिगर को फाइंड करना है। Student question number chapter number twenty four में आपको कुछ क्विज दिए हैं, क्विज के क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। मैं यहाँ कुछ क्वेश्चन को डिफाइन कर दे रहा हूँ आपके। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, what is the name of the joint in the middle of arm. जब आप अपने आर्म का जो मिडिल पार्ट है उसको जो ज्वाइंट करता है उसको नेम क्या कहते हो, तो उसको आप एल्बो कहते हो, हिंदी में उसको कोहनी कहते हैं, elbow. Which is the largest bone on in the human body. मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है? लार्जेस्ट में सबसे बड़ी हड्डी तो वो फीवर होती है, जिसको हम जांघ की हड्डी भी कहते हैं, ठीक है। And third question is muscles are made up of millions of cell called, इसको हम फाइबर्स कहते हैं, जिससे कि मिलकर हमें हमारी हमारी बॉडी की मसल्स बनी होती हैं। How many bones are there in the skull of an adult human being. आपको बताना है कि जो एक वयस्क व्यक्ति होता है उसके स्कल में कितनी बोन्स होती हैं, how many bones होती हैं, तो वो ट्वेंटी टू बोन्स होती हैं। Fifth question is in which part of the body is the smallest bone located. किस पार्ट में शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है, तो वो हमारे कान की हड्डी होती है, जिसे हम स्टिप्स कहते हैं। Now student third six question is which among the following disease is caused by virus. इनमें से कौन सा डिजीज है जो वायरस से होता है, तो उसको एड्स कहते हैं। एड्स डिजीज मेरा वायरस से होता है। Acquired acquired immunodeficiency acquired immunodeficiency syndrome, AIDS का फुल फॉर्म होता है acquired immunodeficiency syndrome. Where does the an image of in the eye, हमारे uh, तो उसका आंसर रेटिना है। हमारी जो आई में इमेज बनती है वो रेटिना बनती है। In which among the following part of the human body is body manufactured, तो इसमें बोन मैरो होता है। Which among the following disease is not done with the tongue, कौन सी डिजीज जो टंग से नहीं होती तो वो टीयरिंग फूड होता है। Which among the following disease following acid is found in our body, हमारी बॉडी में कौन सा एसिड होता है, तो वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, एच सी एल, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एच सी एल भी कहते हैं। सेकंड ऑप्शन सल्फ्यूरिक एसिड, इसको हम H two S O four कहते हैं। और थर्ड ऑप्शन नाइट्रिक एसिड, इसको हम एच एन ओ थ्री मेरा फॉर्मूला होता है H N O three. But इसका जो आंसर होगा आपका वो hydrochloric acid H C L, जिसमें हाइड्रोजन और क्लोरीन मिलके बनते हैं। Now student question number आपका चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव जो है वो योगा के बारे में है, जिसमें से look at this yoga pictures, आपको कुछ योगा पिक्चर्स को देखने हैं, they are very important for us. हमारे लिए योगा काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम मॉर्निंग उठ के कुछ दो चार योगा करते हैं तो वो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही लाभदायक होता है और उससे हमारा बॉडी जो होती है वो बहुत ही फिटनेस होती है, फिटनेस हमारी काफ़ी अच्छी होती है। But never practice any asanas yourself, आपको बट लेकिन इसको आप कभी खुद से कोशिश मत कीजिए। First discuss each asana with yog your yoga teacher. आप अपने योगा टीचर और योगा के एक्सपर्ट जो है उनसे इसके बारे में डिस्कस कीजिए और फिर इसके इन सारी योगा को आप पे यूज़ कर सकते हैं। Now question number twenty, chapter number twenty six is be a smart child. आप कैसे एक स्मार्ट चाइल्ड, एक अच्छे एक स्मार्ट बच्चे बन सकते हैं? तो इसमें आपको कुछ ऑप्शन दिए हैं, दो दो ऑप्शन दिए हैं, वो आपको पिकअप करना है, फाइंड करना है। Now first question is if your father is going to a nearby place on his bike without helmet. अगर आपके पिताजी किसी पास के स्थान में बिना हेलमेट के बाइक से जा रहे हैं तो आप क्या करोगे? You would ask to wear a helmet for safety reason. आप उनसे आ, उनको जो है helmet safety reason, helmet safety reason के बारे में पूछोगे। And you would go along with him as you need to buy something from the market. या तो आप उनके साथ जो है मार्केट में जाओगे कोई कुछ खरीदने के लिए, तो पहले आप उनको हेलमेट के लिए कहोगे, ये ज़्यादा एक स्मार्ट बच्चे के, के लिए ज़्यादा अच्छा आंसर होगा। तो इसका आंसर पहला वाला, you would ask him to wear a helmet for safety reason. Now student, second question is if you find someone continuously keeping his eyes on a student of your school whenever he she leaves the school. आप किसी ऐसे व्यक्ति को फाइंड करते हो पाते हो जो किसी एक बच्चे को लगातार अपनी आंखों से देख रहा है कंटिन्यूसली, तो आप क्या करोगे? You would inform his her parents as well as your school principal. आप अपने स्कूल के प्रिंसिपल को या उस बच्चे के पेरेंट्स को इन्फॉर्म करोगे। या सेकेंड ऑप्शन है you would inform the student and ask her him her him her to seek you your help whenever required. या तो आप उस बच्चे को इन्फॉर्म करोगे। तो इसका पहला आंसर है कि आप उन उस बच्चे के पेरेंट्स को या प्रिंसिपल को इन्फॉर्म करो कि जो थर्ड पर्सन है, जो वो वो व्यक्ति है वो उस बच्चे को लगातार कंटिन्यूसली सी देख रहा है। Now student next question is if you find a baby playing with a packets of medicine. अगर आपने फाइंड किया कि कोई बच्चा है जो दवाओं के पैकेट से खेल रहा है तो आप क्या करोगे? तो आपको you would immediately take away the packets of the medicine from the body baby and place it as its assigned place. तो आपको जो है तुरंत ही उस बच्चे के हाथ से वो मेडिसिन के पैकेट्स ले लेने होंगे और उसको एक सुरक्षित जगह पर या जो जगह उसके लिए डिसाइड की होगी उसको वहाँ पे रख दीजिए।
Uh, student, next question is if someone has sent you an email asking about your phone number and address, अगर कोई आपको आपके फ़ोन नंबर और एड्रेस के बारे में कोई ईमेल के बारे में आपसे कुछ पूछता है या कुछ भेजता है तो आप उसमें क्या करोगे उस कंडीशन में? You would ignore the email, आप उसे इग्नोर कर दो। And it could be dangerous to share personal information on the internet, यह एक हानिकारक हो सकता है अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन को इंटरनेट पर शेयर करना। Next is if a new brand luxury cars has just pass by your school bus, अगर आपके पास से कोई एक बहुत ही अच्छी कार पास कर रही हो तो आप क्या करोगे? You would appreciate its colour and design while sitting inside the bus. Okay. Uh, next is if you if your parents are not at home and someone is knocking on your door loudly, आपके पेरेंट्स घर पे नहीं हैं और कोई आपका दरवाज़ा जो है लॉक कर दिया है, तो ऐसी कंडीशन पे आपको क्या करना चाहिए? आप you would immediately dial the emergency number and call the police. आप इमरजेंसी नंबर डायल करो और पुलिस को कॉल करो। Now student, last chapter is, uh, last chapter of this video is 27 Indian words in English language. आपको यहाँ पे आ, कुछ वर्ड्स फाइंड करने हैं। जैसे पहला दिया हुआ है कि clarified butter made for from the milk of buffalo और काउ, गाय और भैंस के मिल्क से जो क्लैरिफाइड बटर बनता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम घी कहते हैं। और mixture of group species used in Indian cooking, इसको मसाला कहते हैं। Gene genuine excellent of and और appropriate appropriate to high और रिस्पेक्टेबल सोसाइटी, इसे हम पुक्का कहते हैं। Familiar form of address friend mate, इसे हम यार कहते हैं। इन इंडियन और in Indian context the road side food stall और रेस्टोरेंट, जो किनारे फूड स्टॉल होते हैं, रेस्टोरेंट होते हैं, उसको हम ढाबा कहते हैं। Tight trouser made with excel material at the bottom of legs which falls in fold around the ankles, traditionally worn by people from South Asia, इसको हम इसे हम चूड़ीदार कहते हैं। और spicy condiment of Indian origin made of fruit और vegetables with vinegar spices and sugar, इसे हम चटनी कहते हैं, चटनी, इसको हम चटनी कहते हैं। स्पेलिंग इसकी C H U T N E Y, chutney. In Indian cooking a small round piece of bread made of unleavened wheat flour deep fried and served with meat और वेजिटेबल, इसको हम पूरी कहते हैं, पूड़ी, जिसको हिंदी में पूड़ी कहते हैं, इंग्लिश में उसको पी यू आर आई पूरी लिखते हैं।
Now student nine and ten question ये आप सेल्फ करो, हालांकि नाइन नंबर मैं डिफाइन कर दे रहा हूँ। A type of cottage built by early European settlers in Bengal, जो पहले बना करते थे यूरोपियन सेटल्स, उसको हम बंगला कहते हैं। B A N G A L O B B U N B U N G A L O W bungalow. और टेन क्वेश्चन आप डू इट योर सेल्फ, ये आपके लिए है, छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ये आपके लिए। Okay, thank you.